लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं सहीद पंकस्तिर पाठी आज दोपर करीब तीन बजे सहीद पंकस्तिर पाठी का सव उनके पत्रिक गाउं हर्पूर पहुंचा तो जहां सबकी आखर डब डबा गई तो वहीं दूसरे तरफ राज की सम्मान के साथ हुआ अंतिम सलामी तो हर दिल अन्यासिय कह उठा सहीदों क की चिताओं पर लगेंगे हर ब्रस मेले यही उनकी आखरी नीशा होगा जी हां आप तस्बीर हैं महराजगन जन्पत के हरपूर के अमर जवान सहीद के गाउं का देख रहे हैं जिसने देश की रच्छा में आन बान सान लगा अपने प्राणों की आहूति दे दिया जिसने देश सहीद हुए जवानों की गम में डूगया तो वहीं हर तरफ चितकार्थ ने देश का माहुल ही बदल कर रच दिया देश का हर नजवान और हर नागरिक ना सिर्फ पाकिस्तान बिरोधी नारे लगा बलकि पूरे देश में पाकिस्तान पल्धान मंत्री इम्रान खान व सूद अजहर का पुदला फूंग बिरोध पर्दसन किया गया तो वहीं आज तीसे दिन पार्थिव शरीर सहीद के गाउं जैसे ही पहुचा जनपद और मंडल तक के समास्यवी सहीद पंकस्ति पाठी के घर की ओर भागते हुए पहुचे जहां सोका राज़की सम्मान के सा अंतिम बिदाय दिया गया तो ही पूरा गाउ सहीद की याद में रूने लगा दर्द ऐसा कि जाने वाला हर व्यक्ति दर्द में डूग गया जम्मू कास्मीर के पुलवामा में हुए आतग की हमले में महराज इनका लाल सहीद हुआ हरपुल गाउं के रहने वाले पंकस्ति पंकस्तिर पाठी गुरुवार को पुलुवामा में हुए आतंकी हमले में सहीद हो गए बताय जा रहा है कि सहीद जवान रभिवार को ही कास्मिर के लिए रवाना हुए थे लेकिन परिवार बालों को क्या पता था कि उनका भाई, बेटा, पती और पिता अब लोड कर वापस नहीं आएगा पती की सहादत की खबर सुनते ही पतनी बदहवास हो गई थी मा के आसूरों के नहीं रुक रहे हैं सहीद जवान का एक बेटा भी है वहीं सहीद की पतनी आतम की उपर ठोस कारवाई की मांग कर रही है गाउं में मातम का माहावल है पाकिस्तान के प्रती लोगों में आकरोस आज भी द्याप्त है जनतन महराज उनके हरपूर्क से इबारत अली की रिपोर्ट इसकार के अमड़ आसाने सहुने देंगे पाकिस्तान मुर्दाबार मुर्दाबार मुणावावदंने! मुणावाव! मुणावाव!